Hello Friends, आज हम बात करने जा रहे हैं void agreement और void contract को लेकर। इसको लेकर स्टूडेंट्स के बीच में कंफ्यूजन रहता है, कई बार स्टूडेंट्स को समझ में नहीं आता है कि ये जो केस है ये void agreement का केस है या फिर void contract का केस है। तो हम यहाँ पे देखेंगे इन दोनों में क्या फ़र्क है और दोनों में क्या सिमिलैरिटीज़ हैं। तो चलिए शुरू करते हैं कुछ बहुत ही सिंपल से एग्जाम्पल से। मान लीजिए कि एक दिन आप मेरे यहाँ आते हैं और मुझे कहते हैं कि सर, आप आए दिन कहते रहते हैं कि आपको आपका लैपटॉप बेचना है, तो आज मैं आपसे आपका लैपटॉप खरीदने आया हूँ ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ में। मैं कहता हूँ बिल्कुल, मैं बेचने के लिए तैयार हूँ, हम कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं। आप खरीदने के लिए तैयार, मैं बेचने के लिए तैयार, कीमत भी तय हो गई, कॉन्ट्रैक्ट हो गया। कॉन्ट्रैक्ट होने के बाद आपने मुझे तुरंत पैसे दे दिए। मैंने कहा कि मैं लैपटॉप एक काम करता हूँ, कल दे दूंगा, क्योंकि मुझे इस लैपटॉप का बैकअप भी लेना पड़ेगा, उसमें मेरा बहुत सारा डेटा रखा हुआ है। आप कहते हैं ठीक है, कल मैं आके आपसे लैपटॉप ले जाऊंगा। आपके जाने के बाद मैंने लैपटॉप उठाया बैकअप लेने के लिए और मेरे हाथ से लैपटॉप छूट के गिर जाता है और पूरी तरह से लैपटॉप टूट जाता है, खराब हो जाता है, स्क्रीन भी टूट जाती है, मदरबोर्ड वगैरह सब खराब हो जाता है। अब इस कॉन्ट्रैक्ट का क्या हुआ? क्या ये एक void agreement है या एक void contract है? तो समझने की कोशिश करेंगे आप कि जब आपने और मैंने कॉन्ट्रैक्ट किया तब लैपटॉप सही सलामत था, तो वो एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट था, मगर आगे चल के मतलब कुछ देर बाद वो लैपटॉप जिसको लेकर हमारा कॉन्ट्रैक्ट हुआ है वो लैपटॉप टूट जाता है, तो अब पॉसिबल नहीं है कि हम इस कॉन्ट्रैक्ट को एग्जीक्यूट कर सकें, तो ये कॉन्ट्रैक्ट जो है ये वॉइड हो जाता है। इसे हम कहेंगे void contract. Void contract वो कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं जो शुरू में तो वैलिड होते हैं मगर आगे चल के किसी भी कारण से वॉइड हो जाते हैं। इसे हम कहते हैं क्या? Void contract. अब इसी एग्जाम्पल को थोड़ा सा हम चेंज करते हैं और void agreement को समझते हैं। अगेन हम अज्यूम करते हैं कि एक दिन आप मेरे पास आते हैं और कहते हैं कि सर वो आपका लैपटॉप खरीदना है जो आप हमेशा कहते रहते हैं। मैं कहता हूँ हाँ बिल्कुल, मैं बेचने के लिए तैयार हूँ। कितने में? ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में डील हो जाती है, आप ट्वेंटी फाइव थाउजेंड मेरे को तुरंत दे देते हैं। मैं आपसे कहता हूँ मगर यहाँ पे एक प्रॉब्लम है। आप कहते हैं क्या? मैं कहता हूँ कि दो दिन पहले मेरा एक दोस्त मेरे से वही लैपटॉप दो दिन के लिए लेके गया है, आज वो शाम को मेरे को लौटा देगा, तो जब वो मेरे को लौटा देगा तो कल मैं तुमको लैपटॉप दे दूंगा। आप कहते हैं हाँ ठीक है, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। मगर यहाँ पे मेरे दोस्त के यहाँ क्या हुआ है वो देखने वाली बात है। दो दिन पहले जब वो मेरा दोस्त लेके गया तो उसके हाथ से लैपटॉप छूट के गिर जाता है और टूट जाता है। हालांकि उसने डर के मारे मुझे अभी तक बताया नहीं है कि लैपटॉप जो है वो पूरी तरह से डैमेज हो चुका है। और यहाँ पे मैं आपके साथ agreement कर रहा हूं, किस चीज को लेकर agreement कर रहा हूं? लैपटॉप को लेकर, जो कि अब है ही नहीं, पूरी तरह से डैमेज हो चुका है। तो ये एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट होगा ही नहीं। ये जो agreement है आपके और मेरे बीच में हो रहा है, ये शुरू से ही void है। Void contract और void agreement में फर्क है। Void contract में जब मैं आपके साथ agreement कर रहा था तो वो शुरू में वैलिड था, मगर आगे चल के वो void हो गया। मगर यहाँ पे जब मैं आपके साथ agreement कर रहा हूं तो वो लैपटॉप है ही नहीं, क्योंकि वो पूरी तरह से डैमेज हो चुका है। तो ये एक void agreement है। Void agreement को कहा गया है it is void ab initio. Void ab initio मतलब void from the very beginning. तो that is the biggest difference between void contract and void agreement. Similarity ये है कि ना तो void contract enforceable by law होता है, ना तो void agreement enforceable by law होता है, दोनों enforceable नहीं है। ठीक है, तो फर्क केवल और केवल इतना है कि void contract जो है वो शुरू में वैलिड है, आगे चल के void हो जा रहा है, और void agreement शुरू से ही void है। एक और एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए कि आपका और मेरा दोनों का लिकर का बिजनेस है, शराब का बिजनेस है। मैं एक होलसेलर हूं, आप एक रिटेलर हैं। आप मेरे से कुछ शराब खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। हम जिस स्टेट में रहते हैं वहां पे शराब खरीदने और बेचने, कंज्यूम करने पे कोई पाबंदी नहीं है। ठीक है, आपके और मेरे बीच में जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ वो एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट है। मैंने कहा ठीक है, मैं दो दिन बाद आपको लेकर डिलीवर कर दूंगा। दूसरे दिन सुबह जब हमने न्यूज़पेपर उठा के देखा तो वहां पे न्यूज़ थी कि हमारे स्टेट को ड्राई स्टेट घोषित कर दिया गया है, मतलब शराब को खरीदने और बेचने पे प्रतिबंध लगा दिया गया है। तो अब ये हमारा जो कॉन्ट्रैक्ट था उसका क्या होगा? वो कॉन्ट्रैक्ट void contract हो जाएगा। जब आपने और मैंने कॉन्ट्रैक्ट किया था तब वो बिल्कुल वैलिड था। क्यों? क्योंकि उस वक्त शराब खरीदना और बेचना लीगल था, वैलिड था, मगर अब वो लीगल नहीं रह गया, इसीलिए हमारा कॉन्ट्रैक्ट क्या हो जाएगा? void हो जाएगा।
और यदि हमारे स्टेट में ऑलरेडी शराब को खरीदने और बेचने पे प्रतिबंध होता और हम आपस में agreement करते तो वो agreement क्या होगा? वो agreement शुरू से ही void होगा, उसे हम कहेंगे void agreement. तो that is the difference between void agreement and void contract. तो ये दोनों टर्म्स भी आपको इंडिविजुअली समझ में आ गए होंगे। यदि आपको लेक्चर समझ में आया है, पसंद आया है, तो प्लीज इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हम फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। यदि आपको किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। Bye bye.